एक लड़के पवन के साथ में जो मृतक पाया गया है केस के अंदर, पवन के साथ में तीन तीन लड़कियों ने कुकर्म करके और बाद में पता लगा है एक पेड़ से लकड़ी तोड़ के उसके प्राइवेट पार्ट के अंदर भी ठूस दी गई है और घुमा दी गई है, जिससे पूरे शरीर में इन्फेक्शन बन के उसकी मौत हो गई है। नमस्कार जी, मैं हूं धर्म सोनीपत और Lok Shakti Media देखने वाले सारे दर्शकों को हमारी हाथ जोड़कर राम राम। आज नया केस सामने आया बिल्कुल जैसे देखा गया है कि बेटियां, बहुएं, माताएं सेफ नहीं हैं, आज इस केस में पाया गया है कि लड़के भी सेफ नहीं हैं। ऐसा ही केस सामने आया है जहां एक लड़के के साथ में तीन तीन लड़कियों ने जो है दुष्कर्म किया हुआ है। ये वाक़ा है जींद विशनपुरा गांव में, जहां एक खेतों में शव पड़ा हुआ मिला। वहां गांव वालों ने, ग्रामवासियों ने पुलिस को सूचना दी और जो है मौके पुलिस प्रशासन डिपार्टमेंट आया और जैसे भी सीआईए डिपार्टमेंट को भी सूचना मिली तो लोकल पुलिस और सीआईए डिपार्टमेंट ने अपनी तस्दीक चालू कर दी गई, जहां कई सारे सीसीटीवी फुटेज देखे गए और जो है कई जगह ऑटो चालकों से जहां दस आदमी बैठते थे, आते आते थे, वहाँ पता किया कि तमाम सबूत इकट्ठे करते करते सीआईए डिपार्टमेंट, लोकल पुलिस जो है वहाँ पहुँची दुर्गा कॉलोनी। नवीन नाम के लड़के को इसमें पुलिस के शक के बिहाफ पे दोषी पाया गया है और इसको जैसे ही अरेस्ट किया तो केस का खुलासा शुरू होने लग गया। इस नवीन ने बताया जो है कि मेरे साथ में एक भटनागर कॉलोनी है, उसके दो लड़के और हैं, मोनू और नसीब। इस केस में दोनों वो भी इन्वॉल्व हैं, क्योंकि केस का खुलासा स्टार्ट हो गया, चालू हो गया तो बताते इन्होंने कि हमने पिंडारा पुल के नीचे शराब पी है तीनों ने, और जब मारे तीनों के जो है हालात ठीक नहीं रहे, नशा होने लग गया, तो तीनों ऑटो रिक्शा के अंदर बैठ के और बस स्टैंड पर गए हैं, जहां ये पवन नाम का लड़का बताया गया हमारे को मिल गया और उसको लेकर के तीनों की सलाह बन गई कि इनको सुनसान जगह में ले जाके और इसके साथ में दुष्कर्म करेंगे और जो है अपने जो है इच्छा पूरी कर लेंगे वहाँ ले जाके। तो जंगल एरिया में तीनों उसको ले जाएगा और रास्ते में ही पवन का फ़ोन भी छीन लिया गया ताकि कहीं फ़ोन ना कर सके। और तीनों ने बारी बारी से उस लड़के के साथ में, पवन नाम के लड़के के साथ में, जो बताया गया है झारखंड का, उत्तराखंड का लड़का बताया गया है ये, और तीनों ने बारी बारी से उसके साथ में कुकर्म किया गया है। और बाद में एक अनहोना अनहोनी जो कार और भी की है उन्होंने, जो कभी पॉसिबल होती नहीं है, कि एक पेड़ से लकड़ी का टुकड़ा तोड़ के और जो है उसके अंदर प्राइवेट पार्ट के अंदर ठूस दिया गया है और उसको घुमा के बिल्कुल पूरे शरीर में उसके बवाल बन गया और वहीं पे उसकी मौत हो गई। ये जैसे दिल्ली में निर्भया कांड आपने देखा होगा, सेम उसी तरह है। वो लड़की थी, यहाँ तो लड़के भी सेफ नहीं हैं। आज देखा जाएगा, हम सीआईए डिपार्टमेंट को सलूट करते हैं क्योंकि सीआईए के अंदर केस जाने के बाद में केस का खुलासा होना तय हुआ है।
आज ऐसे ही सीआई डिपार्टमेंट ने जींद एरिया में कारनामा करके और देखा है, जहां तीनों लड़के हैं, नसीब, मोनू, नसीब, और तीनों को अरेस्ट करके और जो है सलाखों के पीछे भेज दिया गया है। ये वाक़ा जो है तीन अक्टूबर का जो है जींद के अंदर पाया गया था। गांव बिशनपुरा के अंदर जो शव पड़ा हुआ था पवन, मृतक पवन का, जो उत्तराखंड का बताया गया है। तो इस वीडियो को जो पवन मृतक है उसकी जो है इंसाफ के लिए आवाज़ लगाना, शेयर करना जितना हो सके, और बने Lok Shakti Media से। धन्यवाद।